हर साल Apple एक नई आईफोन रेंज जारी करता है, जो Apple के एजेंडे पर सबसे निर्णायक क्षण होता है। Apple द्वारा आईफोन 14 श्रृंखला जारी किए हुए महीनों का समय हो गया है और iPhone 15 श्रृंखला की अपेक्षित विशेषताओं और कार्यात्मकताओं के बारे में अटकलें व्यापक हैं। Apple को iPhone 15 Pro Max को बदलने के लिए पूरी तरह से नया iPhone 15 Ultra जारी करने की उम्मीद है। Apple 15 सीरीज में twin front camera, USB type C charging connector और बहुत कुछ जैसी कार्यक्षमताएं होने की भी उम्मीद है। Apple iPhone 15 की अपेक्षित आगामी विशेषताओं और कार्यात्मकताओं को जानने के लिए पूरा वीडियो देखें। रिपोर्ट्स के अनुसार Apple iPhone 15 के लिए 3 नैनोमीटर बायोनिक प्रोसेसर design कर रहा है। ये जानते हुए कि 14 प्रो और प्रो मैक्स में A16 bionic processor का उपयोग किया गया है और चूंकि 17-16 से एक कदम बढ़ा है, हमें इस पर संदेह हो सकता है। iPhone 14 पुराने A15 bionic processor का उपयोग करता है, जिसे iPhone 13 Pro और 13 Pro Max में भी चित्रित किया गया था। साथ ही एक अन्य स्रोत का अर्थ है कि पिछले चिपसेट का उपयोग करने वाले गैर प्रो फोन का ये नया पैटर्न फिर से शुरू हो सकता है। चिपसेट को ध्यान में रखते हुए Qualcomm 5G modem की पेशकश करने के लिए वापस आ रहा है। स्नैपड्रैगन X70, जो iPhone 14 में स्नैपड्रैगन X65 से बेहतर प्रदर्शन करता है, लोक प्रतीत होता है। अतिरिक्त विशिष्टताओं के संदर्भ में हमें पता चला है कि प्रो संस्करणों को iPhone 15 के साथ 8 गीगाबाइट रैम मिलेगी। साथ ही पेरिस्कोप लेंस जो टेलीफोटो जूम क्षमता को बढ़ा सकते हैं। सामान्य iPhone 15 मौजूदा लाइटनिंग हैंडसेट के समान डेटा ट्रांसफर दरों को बनाए रख सकता है। केवल iPhone 15 Pro और iPhone 15 Ultra को अपने कनेक्शन के कारण तेज गति से लाभ होता है। Apple पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस तकनीक विकसित कर रहा है, जिसे भविष्य के मॉडल में शामिल किया जा सकता है। सबसे अधिक संभावना iPhone 15 Pro संस्करण की है। पेरिस्कोप कैमरा लेंस केवल बड़े iPhone 15 Pro Max पर उपलब्ध होगा, इसलिए यह संभव है कि यह इसके सबसे महंगे और हाई एंड वेरिएंट तक ही सीमित रहेगा। रिपोर्ट के अनुसार iPhone 15 वेरिएंट iPhone 14 variant जैसा होगा, लेकिन पूरी लाइनअप में पिल एंड होल कटिंग को बढ़ाया जाएगा। यह इंगित करता है कि लगभग सभी iPhone 15 उपकरणों में एक पायदान की कमी होगी।
बजाय आईफोन 14 प्रो वेरिएंट में पहली बार देखे गए डायनामिक आइलैंड पर निर्भर रहने के बजाय आईफोन भी सॉलिड स्टेट के साथ iPhone 15 लाइन हैंडसेट पर क्लिक करने योग्य वॉल्यूम और पावर बटन को बदलने का इरादा रखता है। बटन iphone 15 में कर्वी बैकेज के साथ टाइटेनियम फ्रेम होगा, जो मौजूदा स्क्वायर ऑफ़ शेप की जगह लेगा। 2021 14 इंच और 16 इंच मैकबुक प्रो वेरिएंट के मामले में स्मार्टफ़ोन के पिछले कोनों को कथित तौर पर गोल किया जाएगा। Apple महँगे लेकिन उच्च गुणवत्ता वाले आईफोन जारी करने की अपनी परंपरा को बनाए रखेगा। यदि Apple अपने विशिष्ट सितंबर रिलीज़ शेड्यूल पर टिका रहता है तो iPhone 15 वेरिएंट के सितंबर 2023 में उपलब्ध होने की संभावना है।